नमस्कार, मैं पवन कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel job with PD में। दोस्तों, आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि हरियाणा पुलिस में कांस्टेबल की सैलरी कितनी होती है, कांस्टेबल को कौन-कौन से भत्ते मिलते हैं, भत्तों को जोड़ने के बाद में कुल सैलरी है वो कितनी होगी, सैलरी से कटौती वो किस प्रकार होगी, कटौती के बाद में आपकी नेट सैलरी है वो कितनी होगी, आपकी पहली सैलरी अकाउंट में कितनी आएगी, इसके अलावा सैलरी किस प्रकार आपकी बढ़ेगी, प्रमोशन किस प्रकार होगा, इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखना। वीडियो आपको बेहद पसंद आएगा तो आप अभी से इसे लाइक और शेयर कर देना। इसी प्रकार के और भी बेहतरीन वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। दोस्तों, हरियाणा पुलिस कांस्टेबल की जो पोस्ट है वो सेवंथ पे कमीशन के अनुसार लेवल तीन के अंतर्गत आती है, जिसका बेसिक पे होता है इक्कीस हजार सात सौ रुपये। इक्कीस हजार सात सौ के अलावा आपको कई प्रकार के अलाउंस यानी भत्ते मिलते हैं, जैसे डीए, डीएनएस अलाउंस यानी महंगाई भत्ता, एचआरए, हाउस रेंट अलाउंस यानी मकान किराया, राशन अलाउंस यानी जिसे फूड अलाउंस भी बोलते हैं, इसके अलावा मेडिकल अलाउंस और रिस्क अलाउंस भी आपको मिलता है। सबसे पहले हम बात करें डीए की, तो जो डीए की वर्तमान दर है वो है सत्रह प्रतिशत है। एचआरए, एचआरए के हरियाणा के अंदर दो दरें हैं, एक है आठ प्रतिशत, एक है सोलह प्रतिशत है। अगर आपकी ड्यूटी फरीदाबाद, हिसार, सोनीपत, पानीपत व सिरसा जैसे शहरों में है तब आपको सोलह प्रतिशत एच आर ए मिलता है। इनके अलावा आपकी ड्यूटी कहीं और, और हरियाणा के अंदर है तब आपको आठ प्रतिशत एच आर ए मिलता है। दोस्तों, एच आर ए आप इस आधार पर भी देख सकते हैं कि जिस शहर की जनसंख्या पाँच लाख से पचास लाख के मध्य वहाँ पे सोलह प्रतिशत एच आर ए मिलता है। एच आर ए उस कंडीशन में मिलता है जब आप गवर्नमेंट क्वार्टर का यूज नहीं करते हैं। अगर गवर्नमेंट क्वार्टर का यूज करते हैं तब आपको एच आर ए वो नहीं मिलता है। अब हम बात करें कि सैलरी की कैलकुलेशन आपको किस प्रकार करनी है, तो सबसे पहले आपको जो आपकी बेसिक सैलरी है उसका डीए निकाल लेना है। डीए सत्रह प्रतिशत है और बेसिक सैलरी आपकी इक्कीस हजार सात सौ है, तो इसका सत्रह प्रतिशत हो जाएगा तीन हजार छह सौ नवासी रुपये। इसी प्रकार आप आठ प्रतिशत या सोलह प्रतिशत इसका एच आर ए निकाल लीजिए, तो इसका आठ प्रतिशत एच आर ए हो जाएगा अठारह सौ रुपये। दोस्तों, एच आर ए वो थोड़ा कम होगा, लेकिन एच आर ए के अंदर एक शर्त होती है, मिनिमम आपको अठारह सौ रुपये, छत्तीस सौ रुपये और एक्स कैटेगरी की जो सिटी होती है वहाँ पे आपको चौपन सौ रुपये आपको एच आर ए मिलता है। तो आपको जो एच आर ए मिनिमम मिलेगा वो मिलेगा अठारह सौ रुपये। इसके अलावा जो आपको राशन अलाउंस, जो फूड अलाउंस मिलता है वो लगभग ग्यारह सौ बारह सौ रुपये के आसपास आपको पर मंथ मिलता है। फिक्स मेडिकल अलाउंस मिलता है जो कि आपको हजार रुपये के आसपास मिलता है, फिक्स हजार रुपये मिलता है ये। इसके अलावा जो आपको रिस्क अलाउंस मिलता है वो दोस्तों पाँच हजार रुपये का आपका हरियाणा पुलिस के अंदर आपको रिस्क अलाउंस मिलता है। तो ये आपको जो भत्ते मिलते हैं वो मैंने आपको बता दिया। जब इन हम सभी भत्तों को बेसिक सैलरी के अंदर ऐड करते हैं तब ये हमारी ग्रॉस सैलरी बन जाती है। बेसिक सैलरी है इक्कीस हजार सात सौ रुपये, जिसके अंदर हमने डीए प्लस जो हमें जो सारे अलाउंस मिले जैसे रिस्क अलाउंस, मेडिकल अलाउंस, जो एच आर ए जो हमें मिले वो सारे इसके अंदर ऐड कर देती है, हमारी ग्रॉस सैलरी बन जाती है जो कि बन रही है चौंतीस हजार तीन सौ नवासी रुपये। दोस्तों, जो आपको मिलती है वो ग्रॉस सैलरी नहीं मिलती, वो आपको नेट सैलरी मिलती है। तो ग्रॉस सैलरी से कई कटौती होती है। एक तो होती है एनपीएस के रूप में जो कि बेसिक का दस प्रतिशत प्लस डीए का दस प्रतिशत होगा, तो जो कि लगभग दो हज़ार पाँच सौ अड़तीस रुपये की कटौती होगी। इसके अलावा कई और भी डिटेक्शन होते हैं छोटे छोटे जो कि लगभग आपके पाँच सौ रुपये के आसपास होंगे, जैसे जीएसआई के रूप में हो गया, वेलफेयर फंड के रूप में हो गया, तो कुछ छोटे छोटे डिटेक्शन होते हैं लोग जो कि लगभग पाँच सौ रुपये के आसपास होंगे। इन दोनों कटौतियों के बाद में जो आपकी नेट सैलरी होगी वो हो जाएगी इकतीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये। ये दोस्तों आपकी पहली सैलरी होगी। ये दोस्तों डिपेंड करेगी ज्वाइनिंग है वो किस शहर के अंदर आती है, प्लस जिस वर्ष आपकी ज्वाइनिंग आती है उस वर्ष आपको डी है वो क्या मिल रहा है, तो उसी के अकॉर्डिंग सैलरी है वो अप डाउन हो जाएगी। ये दोस्तों न्यूनतम सैलरी है, आपकी सैलरी है वो उपयोगी क्योंकि डी है वो हर साल बढ़ता रहता है। तो ये दोस्तों आपकी पहली सैलरी हो जाएगी इकतीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये। अब हम बात करें कि सैलरी किस प्रकार बढ़ती है, तो जो आपकी बेसिक सैलरी होती है उसमें हर साल तीन प्रतिशत का इंक्रीमेंट लगता है। इसका मतलब ये है कि जो आपकी पहले साल बेसिक सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये, वह सैलरी सेकेंड वर्ष बढ़कर बाईस हज़ार चार सौ रुपये हो जाएगी। यानी सेकेंड वर्ष जो आपको डी एच आर जो भी आपको अलाउंस मिलता है उसकी आपकी कैलकुलेशन है वो बाईस हज़ार चार सौ पे करनी होती है। इसी प्रकार ये तीसरे वर्ष इसमें वापस तीन प्रतिशत का इंक्रीमेंट लगेगा, आपकी बार तीन प्रतिशत का इंक्रीमेंट लगेगा बाईस हजार चार सौ रुपये। प्रकार दोस्तों आपकी सैलरी बढ़ती जाएगी, प्लस साथ ही साथ हर साल डी ए बढ़ता रहता है, तो इसी के अकॉर्डिंग आपकी सैलरी भी बढ़ती रहती है। ये बात होगी सैलरी के रिगार्डिंग। अब हम बात कर लें कि प्रमोशन किस प्रकार होता है। दोस्तों जो आपकी ज्वाइनिंग हो रही है वो कांस्टेबल बेस पे हो रही है, तो कांस्टेबल का जो पहला प्रमोशन होता है वो होता है सीनियर कांस्टेबल के तौर पे, फिर होता है हेड कांस्टेबल, इसके बाद में असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर, इसके बाद में सब इंस्पेक्टर से लेकर इंस्पेक्टर तक का इसका प्रमोशन होता है। अगर आप डिपार्टमेंटल एग्जाम को क्वालिफाई करते जाते हैं तो सीनियर बेस पे जो प्रमोशन होता है वो थोड़ा लेट होता है। तो दोस्तों ये था हरियाणा पुलिस से कांस्टेबल की सैलरी और प्रमोशन को लेकर डिटेल। मुझे उम्मीद है कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर है वो जरूर करना ताकि हमारा मोटिवेशन है वो बना रहे। प्रकार की और भी बेहतरीन वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। फिर मुलाकात होगी इसी प्रकार के और एक बेहतरीन वीडियो के साथ। तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, देखते रहना जॉब विद पीडी। जय हिंद, जय भारत।